एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, आज एक नहीं पूरे पाँच अपडेट है bajaj chetak electric scooter से जुड़े हुए। पिछले काफ़ी समय से बिल्कुल कोई अपडेट ज़्यादा शेयर नहीं किया था मैंने बजाज से रिलेटेड आप, तो आज सभी अपडेट एक साथ आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले शुरुआत करते हैं। हम सब जानते हैं कि पिछले साल जनवरी मंथ में चेतक को लॉन्च किया गया था। काफ़ी लेट था बजाज अपने electric vehicle को लॉन्च करने में, लेकिन जब लॉन्च किया तो वो टाइम मैं कह सकता हूँ कि ठीक नहीं था। उसके बाद ही नेक्स्ट मंथ कोविड शुरू हुआ, लॉकडाउन लगा, तो उसके बाद से अभी तक मार्च 2021 पिछले महीने तक सिर्फ इनके 1400 यूनिट ही सेल हो पाए। उसका सबसे बड़ा रीज़न यही था कि सिर्फ दो ही शहरों में अवेलेबल था, पुणे और बेंगलुरु। तो जो नया अपडेट है उसमें है कि दो और नए शहरों में बजाज चेतक को लॉन्च किया जाएगा, जिनकी कंफर्मेशन आई है वो है चेन्नई और हैदराबाद। क्योंकि बीच में एक आई थिंक वो फेक अपडेट था कि दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया है, बट ऐसा नहीं है, अभी सिर्फ चेन्नई और हैदराबाद की ही कंफर्मेशन आई है। अब बढ़ते हैं सेकंड अपडेट की तरफ, और इस अपडेट को बिल्कुल बैड न्यूज़ ही कहूँगा। हम सब जानते हैं कि चेतक को दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया था, अर्बन और प्रीमियम। लॉन्च के टाइम जहां अर्बन का प्राइस 1 लाख था और प्रीमियम का 1,15,000, वहीं उसके बाद 2 से 3 बार इसका प्राइस हाइक हुआ है दोस्तों। और अब जो करंट प्राइस है, अगर मैं पुणे या बेंगलुरु की बात करूं तो अर्बन 1,42,000 समथिंग का है और वहीं प्रीमियम 1,44,000 का है। तो कमेंट में अक्सर पूछा जाता है कि सर इस ब्रैकेट में तो फिर एथर बढ़िया ऑप्शन है। बिल्कुल दोस्तों, अगर इस प्राइस टैग में जाओगे मैं तो आई थिंक तो Ather 450 X is much much better than Chetak. बढ़ते हैं तीसरे अपडेट की तरफ। जब से लॉन्च किया है चेतक को तब से लेकर पहली बार इसके सॉफ्टवेयर अपडेट की बात निकल कर आई है, और उससे जो ज़्यादा फर्क पड़ेगा वो है कि जो उसका रेंज इंडिकेशन है वो ज़्यादा एक्यूरेट होगी इस अपडेट के साथ। और इसके लिए जो इनका ऑथराइज सर्विस सेंटर है वहाँ पर आपको अपना स्कूटर लेके जाना होगा। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ 10 से 15 मिनट में अपडेट हो जाता है, लेकिन उसको प्रॉपर इफेक्टिव होने में तकरीबन 24 घंटे का टाइम लग जाता है। कई बार बुकिंग्स ओपन भी हुई है, कई बार बुकिंग क्लोज भी किया गया है। जो लास्ट बुकिंग ओपन हुई थी थर्टीन ऑफ अप्रैल को, और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा था, लेकिन उसको अगले 48 घंटे बाद ही इस बुकिंग को स्टॉप कर दिया गया। उसका रीज़न यही था कि, कि जो सप्लाई चेन में प्रॉब्लम आ रही है, दिक्कत आ रही है, उस वजह से ज़्यादा बुकिंग को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है बजाज। अच्छी बात नहीं है कि अभी तक साल से ज़्यादा हो गया, अभी तक जो डिपेंडेंस है जो ईवी कंपोनेंट के लिए बजाज की, वो उसको कम नहीं किया है। तो इसी का नुकसान यहाँ पर बजाज को हो रहा है कि वो चाहकर भी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पा रहा है, ज़्यादा शहरों में लॉन्च नहीं कर। उसका रीज़न यही है कि, कि वो डिपेंडेंट है काफ़ी ज़्यादा ईवी कंपोनेंट के लिए। खुद की R and D I think कम हुई है, खुद के पार्ट्स वो कम बना रहे हैं या लोकल वो उसको नहीं बना, बना पा रहे हैं, किसी से अदर थर्ड पार्टी से नहीं वो परचेज कर पा रहे हैं। तो इसका नुकसान यहाँ बिल्कुल बजाज चेतक को हुआ है। बुकिंग अमाउंट 2000 रखा गया, लेकिन अगर आप उसको कैंसिल करवाते हो तो आपको 1000 का नुकसान होगा, यानी कि सिर्फ 1000 ही रिफंड होंगे।
अब बढ़ते लास्ट अपडेट की तरफ। बजाज चेतक ने बिल्कुल इनकी प्लानिंग है कि सिर्फ ना सिर्फ भारत में, यूरोप में भी, यूरोपियन जो मार्केट है वहाँ पर भी इसको लॉन्च किया जाएगा। ऑलरेडी जो इसका डिज़ाइन है उसको रजिस्टर्ड किया गया है, ऑफिस भी सेटअप किया गया है। लेकिन दोस्तों क्या ये बेहतर नहीं होता कि अदर कंट्रीज़ के बारे में सोचने से पहले जो भारत में जो नीड है, जो इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसको बढ़ाया जाता, ज़्यादा से ज़्यादा शहरों में इसको लॉन्च किया जाता, न सिर्फ बड़े शहरों में बल्कि टायर टू सिटीज़ में भी इसको लॉन्च किया जाता, तभी बेहतर होता। उसके बाद ही आप इंपोर्ट की बात करें, अदर कंट्रीज़ को बेचने की बात करें, वो तभी बात अच्छी लगती है। तो इस डिसीजन से मैं तो बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ। तो ये था आज का ओवरऑल अपडेट। सभी पांच अपडेट में से आपके क्या विचार हैं, खासकर लास्ट अपडेट के बारे में आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।